क्या सुंदरकांड का पाठ पूरा एक बार में ही करना चाहिए? इस सवाल का जवाब देने जा रहे हैं हम हमारे आज के इस वीडियो में। हनुमान जी को प्रसन्न करने के लिए सुंदरकांड का पाठ सबसे अचूक माना गया है। यह तुलसीदास कृत रामचरितमानस का एक पांचवा कांड है। आओ जानते हैं सुंदरकांड का पाठ एक बार में ही करना चाहिए या फिर रुक रुक कर कर सकते हैं। सुंदरकांड एकमात्र ऐसा अध्याय है जो श्री राम के भक्त हनुमान की विजय का कांड है। सुंदरकांड का पाठ सभी मनोकामनाओं को पूर्ण करने वाला माना गया है। किसी भी प्रकार की परेशानी या संकट हो, सुंदरकांड के पाठ से यह संकट तुरंत ही दूर हो जाता है। हनुमान जी के सुंदरकांड का यह पाठ सप्ताह में एक बार ज़रूर करना चाहिए। ज्योतिष शास्त्र, ज्योतिष के अनुसार भी विषम परिस्थितियाँ सुंदरकांड, विषम परिस्थितियों में भी सुंदरकांड पाठ करने की सलाह दी जाती है। साप्ताहिक पाठ करने से गृह कलेश दूर होता है और परिवार में खुशियाँ बढ़ती हैं। चालीस सप्ताह तक सुंदरकांड का पाठ करने से जीवन में आता है खूबसूरत बदलाव। विद्वान लोग मानते हैं कि वैसे तो सुंदरकांड का पाठ एक बार में ही करें तो ज़्यादा अच्छा है, परंतु यदि आप इसे एक बार में करने में सक्षम नहीं हैं तो रुक रुक कर एक ही समय करें। इसमें किसी भी प्रकार का अंतराल नहीं होना चाहिए। सुंदरकांड का नियमित पाठ करने से कर्ज और रोग से छुटकारा मिलता है। हनुमान जी की भक्ति करने और नियमित सुंदरकांड का पाठ करने से व्यक्ति के हर क्षेत्र में सफलता से वो आगे बढ़ता है। सुंदरकांड के पाठ की शुरुआत मंगलवार या शनिवार के दिन से ही करें। इसमें स्वच्छता का विशेष ध्यान रखें। हनुमान जी के साथ सीता राम की मूर्तियों की पूजा करने के बाद पाठ की शुरुआत करें। हनुमान जी की पूजा फल, फूल, मिठाई और सिंदूर से करें। सुंदरकांड का पाठ शुरू करने से पहले गणेश वंदना ज़रूर कर लें। वीडियो को अपने मित्रों के साथ Facebook और व्हाट्सएप पर ज़रूर शेयर करें। हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में जय श्री राम ज़रूर लिखें।